Hello students, welcome to channel sabkuchknow. आज आप लोग पढ़ेंगे क्लास नाइन्थ Ncert मैथ का प्रश्नावली 6.3 का फोर्थ क्वेश्चन से आगे। इससे पहले वाले पार्ट में आप लोगों ने प्रश्नावली 6.3 में क्वेश्चन 3 तक पूरा कंप्लीट पढ़ाई किया था। तो अगर आप लोग चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि सभी लोग घर से आसानी से ऑनलाइन पढ़ाई कर सकें। और जैसा कि आप लोग जानते हैं, यूपी में अब स्कूल भी आज 16 अगस्त है, तो 16 अगस्त से स्कूल भी खुल रहे हैं। तो अब आप लोग स्कूल में भी पढ़ाई कर सकते हैं और हमारा कंटिन्यू ये वीडियो चलता रहेगा डेली, तो यहाँ से भी आप लोग पढ़ाई कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 4 में दिया है आकृति 6.42 में, ये आकृति 6.42 है। यदि रेखाएं PQ और RS, देखिए कह रहा है रेखाएं PQ और RS बिंदु T पर, यहाँ देखिए बिंदु T पर इस प्रकार प्रतिच्छेद करती हैं। प्रतिच्छेद करना मतलब एक दूसरे को काटती हैं कि कोण PRT, देखिए कोण PRT बराबर 40 अंश का दिया है। कोण RPT, कोण RPT 95 अंश का दिया है और कोण TSQ, देखिए TSQ यहाँ 75 अंश है, तो कोण SQT ज्ञात कीजिए। देखिए कौन सा हमसे पूछा है, SQT मतलब जो बीच में नाम आ गया ये, यही वाला कोण हमको बताना है कितने अंश का होगा। तो देखिए जो भी रूल आप लोग जानते हैं उसी का यूज करना है और इसको निकालना है। तो कैसे निकाल सकते हैं आप लोग, तो आप लोग एक बात याद रखेंगे, हमने आप लोगों को इंट्रोडक्शन में बताया था, जब भी दो सीधी रेखाएं अगर एक दूसरे को काटती हैं तो आमने सामने के कोण बराबर होते हैं, ये हमने आप लोगों को बताया था। मतलब इसके सामने का ये बराबर होगा और इसके सामने का इसके बराबर ये होगा। इसको कहते हैं शीर्षाभिमुख कोण, आमने सामने बराबर होते हैं। तो यहाँ देखिए दो रेखाएं ऐसे काट रही हैं, PQ और RS बिंदु T पर काट रही हैं, देख रहे हैं आप लोग। तो आमने सामने के कोण बराबर होंगे, यानी कि ये वाला कोण इसके बराबर होगा, ये वाला कोण क्या होगा, इसके बराबर होगा। ध्यान दीजिएगा, हमसे पूछा है क्वेश्चन में ये वाला कोण, लेकिन हम ये डायरेक्ट नहीं निकाल सकते हैं। लेकिन देखिए ये हम लोग निकाल सकते हैं, क्यों? यहाँ देखिए एक त्रिभुज बना है PRT, इस त्रिभुज में आप लोग जानते हैं त्रिभुज के तीनों कोणों का योगफल 180 होता है, दो दिया तो हम लोग तीसरा ये निकाल लेंगे। अब जब ये हम लोग निकाल लेंगे ये वाला कोण, तो यहाँ से क्या होगा, आमने सामने बराबर होते हैं, तो यहाँ से ये वाला निकल जाएगा।
और जब ये निकल जाएगा तो फिर इस त्रिभुज में आ जाएंगे, ये भी पहले से दिया और ये निकल जाएगा, तो दोनों से 180 से ये निकाल लेंगे। तो इसलिए सबसे पहला काम क्या है, ये निकालना है। तो हम लोग लिखेंगे वही, इसको आप लोगों को नहीं बनाना है, हमने समझने के लिए ऐसे बनाया। तो हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले इसको निकालते हैं, किस त्रिभुज में, इस वाले त्रिभुज में पी आर टी। हम लोग लिखेंगे त्रिभुज पी आर टी में, त्रिभुज पी आर टी में ये, ये और ये तीनों जोड़ने पर कितना हो जाएगा, 180। हम लोग लिखेंगे कोण P प्लस कोण आर, देखिए ये कोण P प्लस कोण आर प्लस कोण, अब देखिए जैसे यहाँ पर सिंगल में मतलब एक ही कोण बना हुआ है तो हम लोगों ने डायरेक्ट P भी लिख दिया, नहीं तो बीच में नाम को लाते हैं, जैसे आर पी टी या टी पी आर लिखते हैं। आर को हम लोग पी आर टी या टी आर पी या केवल P और केवल आर लिख सकते हैं, लेकिन इस टी को अब नहीं लिख सकते, केवल टी लिखेंगे तो टी पर देखिए पर यहाँ भी कोण बना है, यहाँ भी, यहाँ भी और यहाँ भी बना है। तो अगर केवल हम लोग कोण टी लिखते हैं इसको तो पता नहीं चलेगा कौन सा कोण, इसलिए यहाँ पर नाम इसका लिखना होगा पी टी आर या आर टी पी, दोनों लिख सकते हैं कोई। तो हम लोग इसका नाम लिखना है तो यही लिख लेते हैं पी टी आर प्लस कोण पी टी आर बराबर हो जाएगा कितना, 180 अंश। क्यों, आप लोग कारण यहाँ पर लिख लेंगे, या तो ऊपर यहाँ लिख सकते हैं, हम जानते हैं कि त्रिभुज के तीनों अंतःकोणों का योगफल 180 अंश होता है, या यही बगल में लिख लेंगे त्रिभुज के तीनों अंतःकोणों का योगफल, त्रिभुज के तीनों अंतः कोणों का योगफल 180 अंश होता है। तो यहां से हम लोगों ने लिख लिया, या यहीं ऊपर लिख लेंगे। अब देखिए कोण P कितना दिया है, पंचानवे अंश, फिर प्लस कोण R चालीस अंश प्लस ये पी टी आर, ये वाला हम लोग निकाल रहे हैं पी टी आर को, तो यहाँ यही लिखेंगे कोण पी टी आर बराबर 180 अंश। ये हम लोग क्यों निकाल रहे हैं, क्योंकि ये निकालेंगे तो इसके बराबर ये होगा, जितना ये आएगा उतना ये हो जाएगा, तो इसमें हम लोग पहुंच गए। अब इसमें दो दे दिया तो हम लोग ये निकाल लेंगे, इसलिए तो देखिए हम लोग यहाँ सॉल्व कैसे करते हैं, दोनों को ऐड करेंगे, ऐड करते हैं तो एक सौ पैंतीस अंश प्लस कोण पी टी आर बराबर हो जाएगा एक सौ अस्सी अंश। देखिए हमने यहाँ क्या किया, दोनों को जोड़ लिया, तो देखिए पाँच और जीरो को जोड़ेंगे तो पाँच और नौ और चार जोड़ेंगे तो तेरह, तो एक सौ पैंतीस अंश पी टी आर। अब पी टी आर का मान निकालना, ये प्लस में बराबर को उधर करेंगे माइनस में होगा, यहाँ बचेगा कोण पी टी आर बराबर यहाँ एक सौ अस्सी अंश पहले से है, ये उधर जाएगा माइनस में हो जाएगा। अब देखिए कोण पी टी आर बराबर एक सौ अस्सी में से एक सौ पैंतीस को घटाएंगे तो हो जाएगा पैंतालीस अंश। देखिए पी टी आर इसका मान आ गया कितना, पैंतालीस अंश। अब जब ये पैंतालीस अंश हो गया तो ये कितना होगा, पैंतालीस होगा। तो हम लोग कैसे लिखेंगे, लिखेंगे कोण पी टी आर बराबर कोण एस टी क्यू, क्योंकि इसके बराबर ये कोण है। तो हम लोग कैसे लिखेंगे, लिखेंगे चूंकि, लिखेंगे चूंकि कोण पी टी आर जो अभी हम लोगों ने निकाला है, लिखेंगे चूंकि कोण पी टी आर बराबर कोण, कौन सा कोण, ये वाला कोण, नाम क्या लिखेंगे, या तो क्यू टी एस लिख सकते हैं या एस टी क्यू। तो एस टी क्यू दोनों बराबर हैं, कितने अंश के दोनों हो जाएंगे, पैंतालीस के। जब दोनों कोण बराबर हैं, ये पैंतालीस का तो ये भी पैंतालीस का। आगे रीजन लिखेंगे कि क्यों दोनों बराबर हैं, क्यों, तो हम लोग लिखेंगे शीर्षाभिमुख कोण, शीर्षाभिमुख कोण। अब देखिए P T R S T Q दोनों बराबर हो गए। अब हम लोग क्या करेंगे, हमको ये क्वेश्चन में पूछा था, ये वाला क्वेश्चन पूछा था, मतलब ये वाला कोण पूछा था एस क्यू टी। अब हम लोग इस वाले त्रिभुज को ले लेते हैं, लिखेंगे अब त्रिभुज, कौन से त्रिभुज में, इस वाले में कोई भी नाम लिख सकते हैं, T Q S, S T Q, कोई भी नाम त्रिभुज का लिख सकते हैं, एस टी क्यू या क्यू एस टी कुछ भी लिख सकते हैं। तो क्यू एस टी लिख लेते हैं त्रिभुज क्यू एस टी में। अब इस त्रिभुज में हम लोग क्या करेंगे, ये और ये हमको पता हो गया है और ये हमको निकालना, तीनों कोणों का योगफल एक सौ अस्सी हम लोग दिखा लेते हैं। तो लिखेंगे कोण एस, इसका नाम प्लस इसका नाम प्लस इसका नाम, इसका नाम देखिए क्वेश्चन में क्यू वाले का नाम दिया है एस क्यू टी, तो हम लोग पूरा फुल नाम लिख लेते हैं, एस क्यू टी दिया है। तो हम लोग लिखते हैं कोण कोण एस क्यू टी, मतलब ये वाला कोण हम लोगों ने ले लिया, कोण एस क्यू टी। ये वाला कोण को लेना है तो क्यू टी एस या S T Q, S T Q plus ये वाला हम लोगों ने ले लिया, ये वाला ले लिया, अब ये वाले को ले लेते हैं। तो इसका नाम केवल एस भी लिख सकते हैं, या यहाँ देखिए क्वेश्चन में पचहत्तर दिया है, टी एस क्यू करके टी एस क्यू लिख लेते हैं, प्लस कोण टी एस क्यू बराबर होगा एक सौ अस्सी अंश। क्यों तीनों जोड़ने पर एक सौ अस्सी अंश हुआ? क्योंकि त्रिभुज के तीनों अंतःकोणों का योगफल एक सौ अस्सी होता है। यहाँ रीजन लिखेंगे, त्रिभुज के तीनों अंतः कोणों का योगफल, केवल इतना लिख लेते हैं, आप लोग पूरा लिख लेंगे। अब देखिए एस क्यू टी पूछा था क्वेश्चन में, ये वाला हम लोग इसका मान रखते हैं एस टी क्यू। देखिए एस टी क्यू का मान आया पैंतालीस, इसको ऐसे रहने देंगे, एस क्यू टी यही पूछा है, प्लस इसका मान आया है पैंतालीस अंश, फिर प्लस टी एस क्यू, देखिए टी एस क्यू का मान दिया है पचहत्तर अंश, क्वेश्चन में भी दिया है, और बराबर हो जाएगा कितना, एक सौ अस्सी अंश। सॉल्व करते हैं हम लोग, यहाँ देखते हैं। अब देखिए ये ये दोनों जोड़ सकते हैं हम लोग, लिखेंगे कोण एस क्यू टी प्लस ये दोनों को जोड़ते हैं पैंतालीस और पचहत्तर, तो होगा एक सौ बीस अंश बराबर यहाँ एक सौ अस्सी अंश। अब देखिए 120 को उधर हम लोग करेंगे माइनस में हो जाएगा, यहाँ बचेगा कोण एस क्यू टी बराबर इधर है 180 और माइनस में 120 अंश। अब देखिए कोण एस क्यू टी बराबर 180 में से 120 को घटाएंगे तो 60 अंश आएगा, ये हमारा आंसर हो जाएगा। देखिए कोण एस क्यू टी का मान पूछा था तो ये हमारा आ गया 60 अंश, यही आंसर हो जाएगा। तो जैसे हमने बताया ऐसे ही आप लोगों को सॉल्व करना है। तो अब हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव को। देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव दिया आखिरी सिक्स पॉइंट फोर थ्री में, यदि पी क्यू लंब पी एस, इसका मतलब होता है लंब, हमने बताया था आप लोगों को इंट्रोडक्शन में। पी क्यू लंब, देखिए ये जो पी क्यू रेखा है ये लंब है किस पर, पी एस पर। जैसे ऐसे देखिए समझते हैं, ये पी एस है और ये पी क्यू है, तो ये जो पी क्यू रेखा है इस पी एस वाले पर लंब है। लंब होने का मतलब दोनों के बीच नब्बे अंश का कोण बनेगा। ये लंब का मतलब ये होता है कि ये नब्बे अंश का कोण है, यहाँ का ऐसे नब्बे अंश का कोण है। तो आगे हम लोग देखते हैं, पी क्यू लंब पी एस दिया, इसका मतलब आप लोग समझ गए, पी क्यू और पी एस लंब होने का मतलब कि दोनों के बीच नब्बे अंश का कोण बना। अब देखिए पी क्यू समांतर एस आर, पी क्यू और एस एस आर मतलब ये दोनों एक दूसरे के क्या हैं, समांतर हैं। ध्यान दीजिएगा, कोण एस क्यू आर, देखिए एस क्यू आर मतलब ये वाला कोण अट्ठाईस अंश और क्यू आर टी पैंसठ अंश का दे दिया है। तो देखिए आगे क्या पूछा है, एक्स और वाई के मान ज्ञात कीजिए। यहाँ देखिए कोण एक्स दिया है और यहाँ देखिए कोण वाई दिया, इन्हीं दोनों का मान पूछा है। तो ध्यान क्या देंगे, पहले देखिए यहाँ पर एक त्रिभुज बना है, पी क्यू एस वाला जो त्रिभुज है, इसी में ये दोनों कोण दिए हुए हैं और एक नब्बे अंश का दिया। मतलब इस दोनों में से अगर कोई हम लोग एक निकाल लेते हैं कोण तो एक त्रिभुज से निकल जाएगा, क्योंकि यहाँ नब्बे दिया है। तो देखिए अब इस दोनों में से एक को कैसे निकालेंगे, ये दोनों रेखाएं समांतर दी गई हैं, समांतर दी गई हैं मतलब ये पी क्यू और एस आर समांतर दी गई हैं और उसको एक तिर्यक रेखा देखिए ऐसे काट रहा है। देखिए जो एक्स है और जो यहाँ का कोण है, देखिए यहाँ जो कोण है, ये दोनों एक दूसरे के बराबर होंगे। क्यों? क्योंकि एकांतर कोण है। देखिए इसका एकांतर कोण ये होगा, क्योंकि दो समांतर रेखाओं को जब एक तिर्यक रेखा काटती है तो एकांतर कोण तिर्यक रेखा के देखिए ऊपर उस साइड में समांतर रेखा के साथ, तिर्यक रेखा के नीचे इस साइड में समांतर रेखा के साथ जो कोण बनते हैं बराबर होते हैं। तो ध्यान दीजिएगा हम लोग क्या करते हैं, ये और ये दोनों बराबर होंगे। मतलब अगर हम लोग इस वाले कोण को निकालना, इस वाले कोण को अगर हम लोग निकाल लेते हैं तो इसी के बराबर यक्स हो जाएगा, एक निकल जाएगा हमारा। अब इस कोण को हम लोग कैसे निकालेंगे, इस कोण को हमको निकालने के लिए देखिए क्या करना होगा, बाह्य कोण का यूज करना होगा। बाह्य कोण क्या होता है ये भी आप लोग हमने बताया था, जानते हैं कि बाह्य कोण शेष दो अंतः कोणों के योगफल के बराबर होता है। ऐसा हमने प्रमेय में आप लोगों को बताया था, इंट्रोडक्शन में भी हमने बताया था कि किसी त्रिभुज में हमने ऐसे बताया था। देखिए ये त्रिभुज कुछ इस, इस तरह का बना हुआ है, इस तरह का एक त्रिभुज बना हुआ है। यहाँ पर देखिए कोण दे दिया है पैंसठ अंश वाला, ये वाला हम लोग केवल बना रहे हैं, और यहाँ पर दिया है अट्ठाईस अंश दिया है। हमको ये निकालना है तो देखिए क्या करेंगे, तो हमने आप लोगों को बताया था जो बाह्य कोण होता है, जो बाह्य कोण होता है शेष दो अंतः कोणों के योगफल के बराबर, मतलब इसको छोड़ के इसके और इसके योगफल के बराबर होता है, मतलब 28 और प्लस ये वाला, ये वाला कोण, इसके दोनों के जोड़ के बराबर होगा ये। यहाँ से हम लोग ये निकाल सकते हैं। जब ये हम लोग निकाल लेंगे तो वहाँ से एक्स निकला, जब एक्स निकला तो ये वाई निकल जाएगा। तो इस तरह से हमको निकालना है। तो देखिए कैसे करते हैं, हम लोग लिखेंगे त्रिभुज क्यू एस आर में। पहले इस वाले त्रिभुज को हम लोग लेते हैं और इसको हम लोग निकालते हैं। लिखेंगे त्रिभुज एस क्यू आर में, लिखेंगे त्रिभुज एस क्यू आर में। अब त्रिभुज एस क्यू आर के लिए हम लोग क्या निकालेंगे, बाह्य कोण। बाह्य कोण ये है, देखिए बाह्य कोण का नाम क्यू आर टी दिया है क्वेश्चन में, तो वही हम लोग लेते हैं क्यू आर टी। लिखेंगे कोण क्यू आर टी बराबर क्या होगा, क्यू आर टी इसके बराबर क्या होगा, ये प्लस ये, ये इसका नाम क्या है देखिए एस क्यू आर बराबर क्या होगा, कोण एस क्यू आर प्लस कोण, ये वाला कोण का नाम हम लोग लिखते हैं आर एस क्यू लिख लेते हैं, आर एस क्यू दोनों के जोड़ के बराबर ये होगा। कारण यहां पर क्या लिखेंगे, बाह्य कोण प्रमेय लिखेंगे, बाह्य कोण प्रमेय से। बाह्य कोण प्रमेय क्या कहता है, जो बाह्य कोण होगा त्रिभुज का शेष दो अंतः कोणों के योगफल के बराबर होता है, मतलब इसको छोड़ के जो अंतः कोण होंगे, तो इस वाले का नाम हम लोगों ने एस क्यू आर, मतलब देखिए एस क्यू आर हम लोगों ने इसका नाम लिखा और ये इसका नाम हमने लिखा आर एस क्यू, तो ये दोनों के जोड़ के बराबर ये बाह्य कोण होगा। बाह्य कोण का मान दे दिया, देखिए क्यू आर टी का मान दे दिया पैंसठ, हम लोग यहाँ रख लेते हैं पैंसठ अंश बराबर, देखिए एस क्यू आर का मान दे दिया अट्ठाईस अंश प्लस हम लोग इसका मान निकाल लेते हैं कोण आर एस क्यू का। अब देखिए अट्ठाईस प्लस में है, बराबर किधर करेंगे माइनस में होगा, तो पैंसठ अंश माइनस अट्ठाईस अंश बराबर यहाँ बचेगा कोण आर एस क्यू। अब देखिए पैंसठ में से अट्ठाईस को घटाएंगे तो हो जाएगा सैंतीस अंश बराबर, सैंतीस अंश बराबर कोण आर एस क्यू, या ऐसे लिख लेते हैं कोण आर एस क्यू बराबर कितना, सैंतीस अंश। अब देखिए हमको ये वाला कोण मिल गया, ये वाला कोण हमने निकाल लिया आर एस क्यू बराबर सैंतीस अंश। अब इसके बराबर हो जाएगा यक्स, क्योंकि यहाँ पर बना हुआ है एकांतर कोण। अब हम लोग लिखेंगे चूंकि कोण आर एस क्यू बराबर इस आर एस क्यू के बराबर होगा कौन सा, कोण एक्स बराबर कोण एक्स बराबर कितने अंश का होगा, आर एस क्यू सैंतीस है, दोनों बराबर है तो दोनों हो जाएंगे कितने के, सैंतीस अंश के। तो ये हमारा एक आंसर हो गया। एक्स और वाई पूछा था, एक्स बराबर आ गया सैंतीस अंश। कारण यहाँ लिखेंगे दोनों क्यों बराबर हैं, तो हम लोग लिखेंगे एकांतर कोण। किस कारण से दोनों बराबर हैं, तो एकांतर कोण अब हम लोग देखिए, एक हमने निकाल लिया x, एक हमने निकाल लिया x, और ये देखिए यहाँ लंब दिया 90 है तो हम लोग y भी निकाल सकते हैं। लिखेंगे त्रिभुज पी क्यू एस में, हम लोग लिखेंगे अब त्रिभुज पी क्यू एस में, त्रिभुज पी क्यू एस में। अब देखिए त्रिभुज पी क्यू एस में हम लोग क्या करेंगे, लिखेंगे कोण P, लिखेंगे कोण P प्लस कोण ये वाला कोण X प्लस ये वाला कोण, डायरेक्ट हम लोग मान लिखते हैं Y बराबर 180 अंश। कारण लिखेंगे क्यों, तो त्रिभुज के तीनों, त्रिभुज के तीनों अंतः कोणों का योगफल, त्रिभुज के तीनों अंतः कोणों का योगफल। अब देखिए हम लोग कोण P, P का मान 90 है, 90 लिखेंगे। यहाँ हम लोग को दर्शाना पड़ेगा कि P का हम लोगों ने 90 क्यों लिखा, क्योंकि वहाँ कहीं लिखा है नहीं। फिर प्लस x, x का मान देखिए आ गया है 37 अंश, फिर प्लस y, y का मान निकालना है बराबर 180 अंश। यहाँ कारण लिख लेते हैं बगल में फिर से कि 90 हम लोगों ने कोण P को क्यों लिया है, तो हम लोग वहाँ लिखेंगे, ये लिखेंगे चूंकि PQ परपेंडिकुलर है किसके, PS, इसलिए कोण P बराबर 90 अंश। यहाँ कारण बगल में लिख लेंगे इसके। अब देखिए इस दोनों को जोड़ देना है, 127 अंश प्लस y बराबर 180 अंश। हम लोग इसको उधर करते हैं तो बचेगा y, y बराबर होगा 180 अंश माइनस, ये देखिए 127 उधर जाएगा माइनस में, तो y बराबर हो जाएगा, इसमें से इसको घटाएंगे तो हो जाएगा 53 अंश, ये आंसर हो जाएगा। देखिए x का मान आ गया 37 अंश, y का मान आ गया 53 अंश, तो इस तरह से हम लोगों का आंसर हो गया। दोनों यही पूछा था x और y का। तो आज के लिए बस इतना ही। अगले पार्ट में आप लोग केवल एक ही क्वेश्चन बचा हुआ है, काफ़ी बड़ा क्वेश्चन है, सिद्ध करने वाला है, और इसमें भी आप लोगों को टाइम ज़्यादा लगा, तो इसलिए आज दो ही क्वेश्चन रहने देते हैं। अगले पार्ट में हम लोग पूरा ये 6.3 चैप्टर कंप्लीट करेंगे।